Hello friends, cooking with Rekha channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बनाने वाले हैं बेसन वाले काले चने। बहुत ही तीखे, चटपटे, स्पाइसी बनते हैं ये। और ख़ास बात यह है, इसमें कोई अदरक, लहसुन, प्याज, कोई टमाटर कुछ भी नहीं डलेगा और थोड़े से मसालों में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और यदि आपके चने पहले से उबले हुए हैं तो इसे बनाने में टोटल पाँच मिनट लगेंगे। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। ये हमने एक कप काला चना लिया है, जिसे हमने सात से आठ घंटे पानी में भिगो लिया है। भिगोने के बाद हम इसे 20 मिनट के लिए प्रेशर कुकर में बॉईल कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने 20 मिनट के लिए इसे बॉईल कर लिया है। जितना चने लिए थे उससे डबल हमने पानी डालकर बॉईल किया। ये देखिए, अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। बिल्कुल चना आपका बिल्कुल नरम होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए। तो चने के साथ इसके लिए हमने बेसन लेना है, क्योंकि हम बेसन वाले काले चने बना रहे हैं हम। तो बेसन हमने तीन बड़े चम्मच लिया है। अब इसके लिए मसाला भी रेडी कर लेते हैं। तो मसाले में हमने एक तो हरी मिर्ची ले ली है, सात से आठ हरी मिर्ची ली है। साथ में अब सूखे मसालों में हम दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर डालेंगे, आधा और डालिए है ज़ीरा पाउडर हमने, दो छोटे चम्मच इसमें डाले chana masala जो होता है मार्केट में मिलता है, chole masala, chana masala, वो डालेंगे। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें गरम मसाला एक छोटा चम्मच, साथ में अमचूर पाउडर डाल देंगे एक छोटा चम्मच और नमक डाल देंगे। इसमें अमचूर पाउडर हम बाद में और ऐड करेंगे, अभी हम इसमें ओनली एक चम्मच ही डाल रहे हैं। सारे मसालों को मिक्स कर देंगे। इसमें कोई हल्दी मिर्च कुछ भी नहीं डलेगा, क्योंकि हमने हरी मिर्ची काफ़ी सारी डाली है। बस इस मसाले को साइड कर लेंगे और तड़का लगाना स्टार्ट करेंगे। तो तड़के के लिए हमने ऑयल लेना है, ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा ही लेना है। ये जो मसाला है इसे हम आपको मेजर करके बताते हैं ये टोटल कितना बना है। मतलब चार से साढ़े चार बड़े चम्मच इन मसालों के आप नापेंगे तो इतने बने हैं ये। तो तेल डाल दिया है, तेल थोड़ा सा ज़्यादा लीजिएगा क्योंकि बेसन को भूनने के लिए तेल थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है। तो तीन से चार चम्मच तेल लिया है, इसमें डाल दिया हमने हरी मिर्ची। हरी मिर्ची के साथ ही जो मसाला बनाया था हमने वो डाल देंगे। तीन बड़े चम्मच मसाला डाला है, थोड़ा सा रहने दिया है, अभी हमने बचा लिया है। बस अच्छे से जैसे इसमें खुशबू आने लग जाए इस मसाले में तो इसमें डाल देंगे हम बेसन। बेसन को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और जो बचा हुआ मसाला है वो भी हम बेसन के साथ ही इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हमें इस बेसन वाले मसाले को दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। मतलब बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए, तेल में बेसन बहुत जल्दी भुन जाता है। साथ में दो चम्मच इसमें अमचूर पाउडर डाल दिया है। अमचूर पाउडर के साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक भी जाएगा, क्योंकि खटाई होती है तो नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन अच्छे से भुन चुका है दो से तीन मिनट में, तो इसमें चने डाल देंगे। चने बिना पानी के ही डालिएगा, पानी यूज़ नहीं कीजिएगा। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे।
और दो से तीन मिनट के लिए इन चनों को हमें मीडियम से हाई फ्लेम पर फिर से पकाना है, मतलब बेसन की इसमें अच्छी तरह से कोटिंग हो जानी चाहिए। तो ये देखिए, बेसन की अच्छे से कोटिंग हो चुकी है इसमें और चने बनकर रेडी हैं। इसका मॉइस्चर भी सूख चुका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये चने। इसे आप परांठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। इसमें अदरक, लहसुन, प्याज कुछ भी नहीं डला है, फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। तो आप इसी तरह से सेम टू सेम इन्हें बनाकर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.